नमस्कार, मैं सोम प्रेरणा, आप देख रहे हैं ek news24। बिहार का एक सबसे ज्यादा ज्वलनशील मुद्दा जो है वो मुद्दा है जातीय जनगणना का। इस मुद्दा पर SUPREME COURT में और हाई कोर्ट में खूब बहस हुई, आखिरकार सरकार को हरी झंडी भी मिल गई, लेकिन फिर भी ये मामला अब भी शांत नहीं हुआ है। इस मामले में अब भी कुछ न कुछ नया हो रहा है। अब बता दें कि आज ही SUPREME COURT में इस मामले को लेकर सुनवाई होनी है, जिसमें कि तमाम केसों को एक जगह क्लब करने की बात भी कही गई थी। और सबसे बड़ी बात है कि हाई कोर्ट के फैसले को SUPREME COURT में चुनौती दिया गया था, जिस मसले को लेकर आज इस मामले की सुनवाई SUPREME COURT में हो रही है। और सबसे बड़ी बात है कि हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया था, जहां पर सरकार को हरी झंडी भी मिल गई थी। बावजूद इसके ये मामला जो है थमने का नाम नहीं ले रहा। हालांकि बात अगर सरकार की करते हैं तो सरकार ने एक बात साफ कह दी है कि हमने इस पूरे जो मामले थे, प्रक्रिया था, इसको पूरा कर लिया है। अब इसमें जो अपडेशन की प्रक्रिया है, अपडेट करने की प्रक्रिया है, वो अब भी जारी है। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा था कि जल्द ही तमाम जो डेटा है उसको अपडेट कर दिया जाएगा। बावजूद इसके आज SUPREME COURT में इस मसले को लेकर सुनवाई हो रही है। तो चलिए एक बार देखते हैं खबर को विस्तार से कि क्या है पूरा मामला और इस मामले में अब क्या कुछ नया मोड़ आने की संभावना है। बिहार में जातीय गणना पर SUPREME COURT में सोमवार को सुनवाई हो रही है। पटना हाई कोर्ट के फैसले पर रोक लगाने को लेकर याचिका दायर की गई है। SUPREME COURT ने रोक संबंधी सभी याचिका को क्लब किया है और SUPREME COURT ने साफ कहा है कि जब तक दूसरे पक्ष को नहीं सुन लिया जाता तब तक किसी भी निर्णय तक पहुंचा नहीं जा सकता है। इस मामले में SUPREME COURT में 18 अगस्त को सुनवाई हुई थी। कोर्ट में सुनवाई के दौरान बिहार सरकार की ओर से बताया गया था कि बिहार में सर्वे का काम पूरा हो चुका है, आंकड़े भी ऑनलाइन अपलोड किए जा रहे हैं। इसके बाद याचिकाकर्ता के वकील ने बिहार में हो रही जातीय गणना का ब्यौरा रिलीज नहीं करने की मांग कर दी थी। हालांकि SUPREME COURT ने इस मांग को भी खारिज कर दिया था और SUPREME COURT ने स्पष्ट कहा था कि बिहार सरकार का पक्ष सुने बिना कोई भी रोक नहीं लगाई जा सकती है। इससे पहले 14 अगस्त को सुनवाई टल गई थी। पटना हाईकोर्ट ने जातीय गणना को चुनौती देने वाली सभी याचिकाएं 1 अगस्त को खारिज की थी। हाईकोर्ट ने अपने आदेश में कहा था कि सरकार चाहे तो गणना करा सकती है। इसके तुरंत बाद नीतीश सरकार ने जातीय गणना को लेकर आदेश भी जारी कर दिया था। सरकार ने सभी डीएम को आदेश दिया कि हाईकोर्ट के फैसले के आधार पर जातीय गणना के बचे काम को जल्द ही पूरा कर ले। पिछले एक सप्ताह से यह काफी तेजी से हो रहा है और बता दें कि सूत्रों की माने तो पटना जैसे बड़े जिले में यह काम लगभग पूरा होने वाला है। डेटा कलेक्शन का काम भी पूरा हो गया है। अब डेटा को ऑनलाइन फीड किया जा रहा है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के अनुसार बिहार सरकार जातीय गणना नहीं, सिर्फ लोगों की आर्थिक स्थिति और उसकी जाति से संबंधित जानकारी लेना चाहती है। इससे उनकी बेहतरी के लिए योजना भी बनाई जा सके। सरकार की तरफ से जाति आधारित गणना और आर्थिक सर्वेक्षण के लिए सरकार की तरफ से 500 करोड़ की राशि भी अलॉट की गई है। यानी कि आप जिस तरीके से सुन पा रहे हैं कि जातीय गणना को लेकर सरकार का ये कहना है कि हमने काम को लगभग पूरा कर ही लिया है और जल्द ही डेटा जो है उसको ऑनलाइन अपलोड कर देंगे, और बावजूद इसके इसमें मसला ये फंस रहा है कि ये जो याचिका है ये SUPREME COURT में है और SUPREME COURT में फिर से इसको चुनौती दी गई है। साफ तौर पर ये कहा गया है कि हाई कोर्ट के फैसले सही नहीं है। हालांकि इसमें सरकार ने अपना भी पक्ष रखा है, उसने कहा है कि ये जातीय गणना नहीं है बल्कि ये तो आर्थिक सर्वेक्षण है, इससे हमें तमाम जो समाज है उसमें किस तरीके से किसको लाभ देना है इसमें सहायता मिलेगा अगर ये डेटा हमारे पास होता है तो। यानी कि सरकार ने अपना पक्ष रखा है, लेकिन याचिका का जो है कुछ और ही कहना है। याचिका ने साफ तौर पर कह दिया है कि हम इस पूरे जो मसले हैं उससे सहमत नहीं है, हमें इस मसले पर यह चाहिए कि किस तरीके से जातीय जनगणना जो है सरकार अवैध रूप से करवा रही है, यही SUPREME COURT कह दे। हालांकि SUPREME COURT ने यह साफ कह दिया है कि इस तरीके की कोई बात नहीं है, हाई कोर्ट ने अगर कोई फैसला दिया है तो कुछ सोच कर ही दिया है, लेकिन अब भी ये मामला जो है SUPREME COURT में है और बता दें कि आज ही इस मामले पर सुनवाई भी हो रही है। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही, और भी ऐसे ही तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए हमारा चैनल ek news24। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। हमारे वीडियोज पसंद आते हैं तो शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।